फिरोजाबाद के थाना दक्षिण क्षेत्र के गांव लालऊ में उस समय हड़कंप मच गया, जब सुबह निकलते समय ग्रामीणों ने देखा कि एक युवक का शव खेत के समीप पड़ा हुआ है। जब शव के पास ग्रामीण पहुंचे तो उन्हें पता लगा कि यह तो गांव का ही रहने वाला राहुल भारद्वाज है। तो ग्रामीणों ने राहुल के घर वालों को खबर की और उन्हें बुलाया। राहुल के घर वालों ने शव को आकर देखा और शव पर काफी चोटों के निशान मिले। की खबर से थाना दक्षिण पुलिस के साथ एसपी सिटी भी मौके पर पहुंच गए और डॉग स्क्वाड की टीम को भी बुला लिया गया। बारीकी से जांच हुई। वहीं मरने वाले युवक राहुल भारद्वाज के भाई का आरोप है कि वह कल शाम को फैक्ट्री गया था, उसके बाद सुबह नहीं लौटा। आज उसका शव यहां पड़ा मिला है। उसके शरीर पर काफी चोटों के निशान हैं। उसकी हत्या की गई है। वहीं पुलिस की माने तो मामला अभी संदिग्ध है। परिवार वालों से तहरीर ले ली है। पुलिस गंभीरता से जांच कर रही है। जांच के आधार पर ही कार्रवाई की जाएगी।
संज्ञान में आया।
यह प्रकरण थाना दक्षिण से संबंधित है, जहां लालऊ रोड पर गांव से लगभग 500 मीटर पहले एक गांव के ही निवासी थे ये राहुल पुत्र विनोद। इनकी उम्र लगभग 32 वर्ष है। इनका शव यहाँ संदिग्ध अवस्था में मिला है एक खाली प्लाट पे। इनके सबको कब्जे में लिया गया है। पंचायतनामा की कार्रवाई प्रारंभ की गई है। परिजनों से तहरीर लेके आवश्यक विधि कार्रवाई प्रारंभ कर दी गई है।